Hello everyone, welcome back to our channel. कैसे हो आप सब? I hope आप लोग अच्छे होंगे। सो, मैं आज लेके आई हूँ अंडर एट्टीन रुपीज़ के प्रोडक्ट यूज करने वाली हूँ, wedding gust makeup लेके आई हूँ। तो so guys don't miss the end और प्रोडक्ट भी आप पता कर लेना किस तरीके से मैंने अप्लाई किया है। So let's get started. So guys सबसे पहले मैंने यहाँ पे फिटमी का टोनर अप्लाई कर रही हूँ, जिससे कि हमारा मेकअप जो लॉन्ग लास्टिक रहे और बेस सेटिंग हो जाए अच्छे से। तो इसको लगाने के बाद फिर मैं यहाँ पे ग्रीसलिन ले रही हूँ। सीरम की जगह मैंने यहाँ पे ग्रीसलिन अप्लाई किया, ईजिली आपको मिल जाता है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में। सो अच्छे से ब्लेंड कर लेना सीरम के लिए। सो मैं यहाँ पे फिर जॉय का मॉइस्चराइजिंग अप्लाई कर रही हूँ। मॉइस्चराइजिंग करना भी इंपॉर्टेंट है, ड्राई हो और ऑयली हो कोई भी हो आप अप्लाई करना। सो ये भी इजीली आपको मार्केट में मिल जाती है ट्वेंटी टेन रुपीज़ में। सो मॉइस्चराइजिंग के लिए बाद फिर मैं यहाँ पे प्रीमिक्स का प्राइमर अप्लाई कर रही हूँ। सो ये प्राइमर आपको कॉम्बो में आप मीशो से परचेस करना, आपको इजीली मिल जाएगा फिफ्टीन सिक्सटीन रुपीज़ में। सो इस तरीके से मैं यहाँ पे प्राइमर अप्लाई कर लूँगी। प्राइमर लगाने से हमारा जो है स्किन को हार्म नहीं पहुँचता और बेस सेट रहता है। फिर मैं यहाँ पे ले रही हूँ एन सी का थर्टी का फाउंडेशन है, जो कि ये भी अपन को एटीन रुपीज़ में इजीली मिल जाता है। सो मैंने कॉम्बो ही मीशो से परचेस किया है। सो इस तरीके से मैं फाउंडेशन ले लूँगी। फाउंडेशन बहुत ही अच्छा ठीक है, पिक मेंटेनेंस है, बेस के अकॉर्डिंग सेट हो जाता है। सो इस तरीके से मैं ब्यूटी ब्लेंडर लेते हुए टैप टैप करके अप्लाई करूँगी। ईजिली ब्लेंड हो जाता है, कोई हार्म नहीं पहुँचाता स्किन को। सो आपको ईजिली मिल जाता है एटीन रुपीज़ में। सो इस तरीके से मैंने लगाने के बाद अच्छे से नेक पे भी लगाना, जिससे हमारा मेकअप सेम दिखे। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी तो कैसे मैंने फाइव स्टिक का कंसीलर, कंटूरिंग और इसमें हाइलाइटर और कलर करेक्टर सब कुछ मिल जाता है। ईजिली मुझे वन नाइन्टी रुपीज़ में मिला था। तो ये आपका कंसीलर हो गया है फोर्टीन रुपीज़ में। सो यहाँ पे मैं जहाँ जहाँ पे मेरे डार्कनेस होगी वहाँ पे मैं कंसीलर अप्लाई कर लूँगी, नोज एरिया पे, आइस एरिया पे, आइस का बेस बनाने के लिए। फिर ब्यूटी ब्लेंडर से टैप टैप करते हुए अच्छे से इसे सेट कर लूँगी, जिससे हमारा बेस अच्छे से सेट हो, बिल्कुल ब्लेंड हो जाए, एक भी चेक नहीं हो। जहाँ डार्कनेस हो आप अप्लाई कर लेना। कलर करेक्टर की जगह आप कंसीलर इजीली ब्लेंड कर लो, लगा सकते हो। फिर इसके बाद मैं यहाँ पे लूँगी जो है डब का फेस कॉम्पैक्ट है। इजीली आपको ये मार्केट में सिक्सटीन सेवनटीन रुपीज़ में मिल जाता है। तो मैं आइस मेकअप सेट करने के लिए यहाँ पे डब का फेस कॉम्पैक्ट अप्लाई कर रही हूँ, जिससे हमारा जो आई बेस अच्छे से सेट हो जाए, लॉन्ग लास्टिंग हमारा आई मेकअप लगे। सो वही थ्रेडिंग के लिए मैंने यहाँ पे ब्लैक कलर में थ्रेडिंग फिल करने के लिए लिया हुआ है। सो मैं यहाँ पे ब्लैक कलर में इस तरीके से थोड़ा कट पे देते हुए अप्लाई करूँगी और सेटिंग ब्रश लेते हुए अपने थ्रेड को अच्छे से सेट कर लूँगी, जिससे कि बहुत ही अच्छी हमारी आई लगे। सो इस तरीके से हमें सेटिंग कर लेना है। सो ब्रश वगैरह फिर यहाँ पे मैं ले रही हूँ लिपस्टिक, जो है आपको इजीली ट्वेंटी रुपीज़ में मिल जाएगी, जो कि म्यूट कलर में है। सो इस तरीके से मैं इसको लेके अपने inner corner to out corner crease line पे, आइस पे बॉयल्स पे अप्लाई कर लूँगी और ब्रश लेते हुए इजीली इसको ब्लेंड कर लूँगी दो चार मिनट के लिए। अच्छे से ब्लेंडिंग ब्लेंडिंग करेंगे तो बहुत ही अच्छा हमारा शेड आ जाता है। सो इस तरीके से हमें अप्लाई कर लेना है। इनर कॉर्नर पे भी आउट कॉर्नर अच्छे से स्मैच करना दो तीन कोट लेते हुए। फिर इसके बाद ये इजीली आपको मिल जाएगा ग्लिटर जो है कि थर्टी फाइव रुपीज़ में मार्केट में मिलता है। सो यहाँ पे मैं ब्लू कलर का ग्लिटर अप्लाई करूँगी हैंड से ग्लू लगाते हुए। फिर इसके बाद इस तरीके से अपने inner corner to out corner अच्छे से अप्लाई कर लेना है, शेड अच्छा दिखे, आइस मेकअप हमारा अच्छे से फिक्स हो जाए। फिर इसके बाद फिफ्टीन रुपीज़ का मैं यहाँ पे ब्लू हेवन का आईलाइनर लेते हुए यहाँ पे आईलाइनर अप्लाई करूँगी, मोटा शेड दूंगी, मैं आई लेसेस अप्लाई नहीं कर रही हूँ। फिर यहाँ पे मैंने गोल्डन शेड लेते हुए भी इनर कॉर्नर पे अप्लाई कर लिया आई शेडो को हाईलाइटिंग करने के लिए। फिर वहीं पर लिपस्टिक लेते हुए मैंने यहाँ पे कॉन्टोरिंग करने के लिए चीक्स पे, जो लाइन पे और ब्लश के लिए भी मैंने यही लिपस्टिक अप्लाई की हुई है। सो इस तरीके से हमें लगा लेना और ब्यूटी ब्लेंडर में थोड़ा सा हमें टोनर अप्लाई करना है या फिर पानी आप थोड़ा सा डाल के अच्छे से इसे ब्लेंड करोगे तो ईजिली ब्लेंड हो जाएगा और हमारा ब्लशर और कॉन्टोरिंग बहुत ही अच्छे से शेड में सेट हो जाएगी। जो भी मैंने प्रोडक्ट यूज किए हैं तो आपको प्रोडक्ट लेना हो तो मेरे चैनल पे आपको लिंक मिल जाएगी। सो ब्यूटी ब्लेंडर से इस तरीके से हमें अप्लाई कर लेना है, पाउडर बनाते हुए ब्लश को स्माइल करते हुए ब्लश अप्लाई कर लेना है। नेक्स्ट मैं यहाँ पे वही डब का कॉम्पैक्ट पाउडर लेते हुए अपने मेकअप को लॉक करने जा रही हूँ। तो मैं आइस के नीचे और जॉ लाइन पे अप्लाई कर लूँगी कॉम्पैक्ट पाउडर को और दो सेकेंड के लिए इसको मैं छोड़ देना है, जिससे कि हमारा मेकअप सेट हो जाए, लॉन्ग लास्टिंग रहे, वाटर प्रूफ रहेगा। और फिर मैं यहाँ पे ब्रश लेते हुए उसे डस्टिंग कर दूँगी और अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी हमारा चिक। Then मैं यहाँ पे मिस ए डी एस का कंसीलर पाउडर और हाईलाइटिंग अप्लाई करूँगी। सो मैंने यहाँ पे गोल्डन शेड में वाइटनिंग में हाईलाइटिंग अप्लाई कर रही हूँ। आपके पास नहीं तो आप अवॉइड भी कर सकते हो। सो मैंने सोचा अप्लाई कर लेते हैं। सो नोज पे, फोरहेड पे, चीक्स पे, जो लाइंस के आइश एरिया पे भी अप्लाई कर लूँ। और फिर मैं वही जो लिपस्टिक थी मेरी जिससे मैंने ब्लश किया उसी को मैं अपने लिप्स पे अप्लाई कर दूँगी। फिर मैं आई शेडो पैलेट से स्काई ब्लू और ब्राउन को मिक्स करते हुए वाटर लाइन पे अप्लाई करूँगी। अगर आपको नहीं करना तो आप ब्लैक काजल अप्लाई कर सकते हो। सो ईजिली फिर मैं सामने की साइड यहाँ पे गोल्डन शेड अप्लाई कर रही हूँ। फिर मैं मस्कारा अप्लाई करूँगी। मस्कारा ईजिली आपको मार्केट में फिफ्टीन रुपीज़ में मिल जाता है। सो इस तरीके से हमें मस्कारा अप्लाई कर लेना, आई लेसेस के बेडना बहुत ही ब्यूटीफुल सी हमारा मेकअप। फिर मैं वही मेकअप मेकअप फिक्सर मेकअप को सेट कर लूँगी और हमारा मेकअप लॉन्ग लास्टिंग रहे। So final.
तो गाइस कैसा लगा आपको मेरा wedding guest makeup look? So I hope आप लोग को पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मैंने अंडर एट्टीन रुपीज़ के ही प्रोडक्ट यूज किए हैं। सो आई मेकअप और फेस मेकअप आप देख सकते हो किस तरीके से शाइनिंग कर रहा है। मेकअप बेस लॉस्ट लास्टिंग रहेगा और ईजिली वो सात आठ घंटे चल जाएगा। सो आपको पसंद आया हो तो मेन प्रोडक्ट में आपको लिंक मिल जाएगा मेरे चैनल्स पे। सो हेयर स्टाइल के लिए आपको शॉर्ट्स देखना पड़ेगा। So bye bye, subscribe to my channel, bell icon को प्रेस करें।